सबसे पहले जियान फॉरेस्ट के रूम में जाता है एग्जाम को देने के लिए। अंदर आते ही उसे उसी रूम का मास्टर मिलती है, जो कि उसको लात मार के रूम के बाहर निकाल देती है। जिसके बाद जियान फिर से कॉइन देके वापस से दूसरे रूम में जाता है, लेकिन यहाँ पर भी हम सेम देखते हैं कि वहाँ का मास्टर उसे बाहर निकाल देता है और वैसे ही वो सभी रूम के अंदर जाके एग्जाम देने का ट्राई करता है, लेकिन हम देखते कि वो हर बार फेल होकर बाहर निकल जाता है। ये सब देख के वहाँ के सभी लोग जियान का मजाक बनाने लगते हैं, क्योंकि वो टेस्ट आखिर इतना भी मुश्किल नहीं था। और फाइनली हम देखते कि जियान अपनी हार मान के उसी होटल के बाहर निकल जाता है। तभी वहाँ पर जियाबो आती है, जो कि उससे कहते हैं कि तुम अपनी थर्ड आई का यूज क्यों नहीं कर रहे हो, एक बार करके देखो शायद तुम पास हो जाओ। जिसके रिप्लाई में जियान ये बात रिवील करता है कि उसके मॉम के मरने के बाद उसकी थर्ड आई की पावर हमेशा के लिए बंद हो गई है और सच बात यही कि मेरे अंदर कुछ पावर नहीं है। लेकिन हम देखते कि जियाबो ने फाइनली कन्विंस कर लिया था जियान को एक और बार एग्जाम देने के लिए, जिसके बाद वो तीनों उसी ओनर के पास जाते और कहते कि हमें कुछ दिन यहाँ पर रहने की परमिशन दो ताकि जियान कुछ दिन प्रैक्टिस करके एग्जाम को दे सके। स्टार्टिंग में वो ओनर वो लोग को मना करते हैं यहाँ पर रुकने से, लेकिन जब जियान उसे पैसा देता है तब हम देखते कि वो परमिशन दे देती है ये लोग को यहाँ पे रुकने का, लेकिन वो ये भी कहते कि तुम्हें यहाँ पर काम भी करना पड़ेगा। इसके बाद हम देखते हैं रात का सीन, जहाँ पे सभी रूम के मास्टर आते हैं खाना खाने के लिए। तभी जियान वहाँ पे नोटिस करते कि वहाँ के जो विंड मास्टर थे वो सभी से अलग अकेले बैठ के खाना खा रहे थे और जितने भी दूसरे मास्टर थे वो बच्चों की तरह खाने में टूट गए थे। अगले दिन से हम देखते कि जियान सभी मास्टर से अपना ट्रेनिंग चालू कर देते हैं और साथ ही साथ वो होटल का भी काम कर रहा था। इसके बाद हम देखते कि जियान रोज के रोज सभी मास्टर से बहुत ही मुश्किल ट्रेनिंग ले रहा था। दिन पे दिन हम देखते कि जियान का परफॉर्मेंस पहले से ज़्यादा अच्छा हो रहा था और वो दिन आ गया था जहाँ पे जियान विंड, फायर, माउंटेन और फॉरेस्ट के मास्टर को हरा के वहाँ के ट्रेनिंग को कंप्लीट कर लेता है। जिसके बाद हम देखते कि जो लोग कल हंस रहे थे जियान के ऊपर वो सभी जियान की इज्जत करने लगते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि फाइनल एग्जाम देने का समय आ गया था, लेकिन यहाँ पर जियान को एक ही बार में पास होना था क्योंकि उसके पास ज़्यादा पैसे बचे नहीं थे एग्जाम देने के लिए। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वही गुंडा जो कि लॉर्ड ऑफ द डेमोन को आजाद किया था उसे पता चल चुका था कि जियान यहाँ पर है। अब जैसे कि वो लॉर्ड डेमोन का गुलाम था तो उसके पास एक पावर था कि वो किसी के भी बॉडी के अंदर घुस सकता है, तो वो एक इंसान के बॉडी के अंदर घुस के सभी को मारने लगता है। ये सब देख के जियान उसे रोकने लगता है, लेकिन तभी हम देखते हैं कि वो गुंडे का स्पिरिट उसी इंसान के बॉडी से निकल के सोयू के बॉडी में घुस जाता है। जिसके बाद अब सोयू जियान को मारने के लिए आता है, लेकिन जियान सोयू को उठा के फेंक देता है। वो स्पिरिट फिर एक बार वापस से बॉडी चेंज करता है, इस बार वो जियाबो के बॉडी के अंदर घुस जाता है जो कि उसमें अटैक करने जाती है। थोड़ी देर बाद हम देखते हैं कि वो फाइनली अपने असली रूप में आता है और वहाँ पे जियान और उसके दोस्त लोग को बहुत ही बुरी तरीके से मारने लगता है। तभी जियान अपने सामने के स्वॉर्ड को देखता है जो कि जमीन में धसी हुई थी और वो अपना पूरा दम लगा देता है वही तलवार को बाहर निकालने में। और ये देखिए वहाँ की ओनर एकदम शौक हो जाती है क्योंकि ये कोई मामूली तलवार नहीं था बल्कि वहाँ के सबसे पावरफुल लॉर्ड का तलवार था, जिसे आज तक कोई निकाल नहीं पाया। तभी हम देखते कि वो डेमोनिक स्पिरिट अब जियान के बॉडी के अंदर घुस गया था। वो स्पिरिट उसकी बॉडी में काबू करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन तभी जियान को विंड मास्टर की बातें याद आती है, जो कि उसको ट्रेनिंग के समय बताए थे कि जितना भी सिचुएशन खराब क्यों ना होने दो, तुम कभी भी अपने मन में हलचल होने देना मत और हमेशा अपने मन को शांत रखना। इसके बाद हम देखते हैं कि जियान अपने मन को शांत करने की कोशिश करता है और जैसे तैसे वे स्वॉर्ड को अपने पेट के अंदर घुसा देता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि वो डेमोनिक स्पिरिट फाइनली मर गया था। तभी हम देखते हैं कि वहाँ पर विंड मास्टर आते हैं, जो कि जियान से कहते कि तुमने एकदम सही फैसला लिया और अब तुम तैयार हो गए हमारे मास्टर से मिलने के लिए, तुम यहाँ से जा सकते हो उसी माउंटेन में। लेकिन वो मास्टर जियान से ये भी कहता है कि आगे भी चल के ऐसी प्रॉब्लम आने वाली है, तो तुम हमेशा वही करना जो कि तुम्हारा मन कहेगा। जिसके बाद हम देखते हैं कि वो तलवार साइन करने लगता है, जहाँ पर उसी होटल के ओनर कहती है कि लगता है इस तलवार ने अपने नए मालिक को चुन लिया है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि वहाँ से निकलते ही वही ड्रैगन वापस आ जाती है, लेकिन इस बार वो अपनी पूरी आर्मी के साथ आई थी। यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि ये तीनों सभी से लड़ना चालू कर देते। अब जैसे कि जियान के पास न्यू स्किल आ गया था तो वो भी कैपेबल हो गया था ये सबसे लड़ने के लिए। लेकिन तभी हम देखते कि वो ड्रैगन लड़की काफी पावरफुल थी, मतलब कि वो जियान के ऊपर भारी पड़ी थी और उसे जानबूझ के पानी में गिरा देती है, जिसके बाद वो ड्रैगन बन के उसे खाने जाती है। तभी जियान को वहाँ पे एक सपना आता है, जहाँ पे वही मेन मास्टर से वो मिलता है जिसके लिए वो इतना दूर से आया था। वो जियान को याद दिलाते कि तुम्हारी मॉम ने अपना जान को सेक्रीफाइस किया था पूरी दुनिया को बचाने के लिए, तो सही समय आ गया कि तुम भी वही करो। तुम्हें ऐसा लगता है कि तुम्हारे अंदर जो पावर है गॉड ऑफ वॉर का, मतलब कि थर्ड आई की पावर तुम्हारी मॉम की मौत की बाद बंद हो गई है, तो तुम हमेशा से गलत थे, वो पावर बचपन से तुम्हारे अंदर ही था। लेकिन तभी जियान उनसे पूछता है कि आखिर मैं ये पावर को यूज कैसे करूँ, जिसके बारे में बचपन से कुछ मुझे पता नहीं है। और तभी अचानक से हम देखते हैं कि उसकी थर्ड आई साइन करने लगती है, जैसे कि उसकी बॉडी में कुछ चेंजेस हो रहा था। तभी हम देखते कि वो अपनी थर्ड आई की मदद से वे स्वॉर्ड को बुलाता है और उसी ड्रैगन के पेट में घुसा देता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि वो ड्रैगन उधर ही खत्म हो जाती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वहाँ पर जियाबो इकला ही फाइट कर रही थी सभी डेमोन आर्मी से, और अचानक से हम जियान को देखते हैं जो कि पूरी तरीके से ट्रांसफॉर्म हो गया था। यहाँ पे उसका स्वॉर्ड भी मामूली स्वॉर्ड नहीं था, वो भी एक लेजेंडरी स्वॉर्ड बन गया था। जियान अपने एक ही अटैक से पूरी डेमोन आर्मी को एक ही पल में खत्म कर देता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि वो उसी जगह जाता है जहाँ पर लॉर्ड ऑफ द डेमोन था। जियान को वहाँ पे देख के वो उससे कहता है कि तुम्हारा हाल भी तुम्हारी मॉम की तरह ही होगा, तो तुम्हारी भलाई इसमें कि तुम यहाँ से वापस चले जाओ। ये सब सुनने के बाद जियान को काफी गुस्सा आता है, जिसके बाद हम ये दोनों की फाइट को देखते हैं। जियान के अपने थर्ड आई पावर को यूज करने के बावजूद भी वो डेमोन इसमें भारी पड़ रहा था, मतलब कि वही डेमोन जियान की थर्ड आई पावर को अपने अंदर लेने लगता है और पूरी तरीके से पावर को छीनने के बाद हम देखते हैं कि उसकी बॉडी फाइनली उसे मिल जाती है। जिसके बाद हम देखते हैं कि अब वो पहले से ज़्यादा पावरफुल वो जैसे जियान को मारने के लिए उसकी ओर जाता है, तभी हम देखते हैं कि सही समय में वहाँ पे जियाबो आ जाती है, जो कि अपनी मैजिक को यूज करके वहाँ से जियान को निकालने की कोशिश करती है। लेकिन हम देखते हैं कि वो डेमोन लॉर्ड बुरी तरीके से जियान के पीछे पड़ गया था, मतलब कि वो जियाबो को भागने देता नहीं वहाँ से जियान को लेके, वो जियाबो के ऊपर भी अटैक कर देता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि जियाबो बहुत ही बुरी तरीके से घायल हो जाती है।
इसके बाद हम देखते हैं कि वही डेमोन लॉर्ड अपनी पावर से अपनी सभी मरे हुए आर्मी को जगा देता है फिर एक बार। जिसके बाद हम देखते हैं कि वो सभी डेमोन मिलके वो दोनों के ऊपर अटैक करने के लिए जाते हैं। लेकिन यहाँ पे आता है कहानी में ट्विस्ट, मतलब कि पहाड़ी के ऊपर हम देखते हैं कि सभी हेवन के लॉर्ड और साथ ही साथ वही होटल के चार मास्टर सभी आ गए थे जियान को बचाने के लिए, जो कि मुझे सबसे बेस्ट सीन लगा मूवी का, क्योंकि यहाँ पे जियाबो भी घायल थी और जियान के सभी पावर को छीन लिया था वही डेमोन लॉर्ड ने। तो यहाँ पे ये लोग सही समय में आ चुके थे बैकअप देने के लिए। जिसके बाद हम देखते हैं कि वो सभी मास्टर डेमोन के ऊपर टूट जाते हैं, मतलब कि यहाँ पर ये लोगों की एक अच्छी लड़ाई हमें देखने मिलती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जियाबो भी ज्यादा देर तक सर्वाइव नहीं कर पाती हुई अटैक से। यहाँ पे हम देखते हैं कि वो फाइनली अपना दम तोड़ देती है। जिसके बाद हम देखते हैं कि उसका शरीर भी खत्म हो रहा था और लास्ट में एयर में मिक्स हो जाता है। तभी हम देखते हैं कि वो डेमोन लॉर्ड स्वॉर्ड से जियान को मारने के लिए जाता है, लेकिन अचानक से फिर एक बार जियान को सपना आता है जहाँ पे वो अपने सामने उसकी मॉम को दिखता है और अपनी मॉम को देख के वो रोने लगता है और कहता है कि मैं तुम्हारे जैसा मॉम कभी बन नहीं पाया, मैं चाह के भी किसी को बचा नहीं पाया। जिसके रिप्लाई में उसकी मॉम उससे कहती है कि मेरा बेटा कभी कमजोर था ही नहीं, तुम्हें ऐसा लग रहा है कि सभी पावर तुम्हारी छिन चुकी है, लेकिन ऐसा है नहीं, तुम्हारी असली पावर तुम्हारे तीसरे आंख में नहीं बल्कि तुम्हारे मन के अंदर छुपी हुई है, जो कि तुमने कभी समझा नहीं, तुम्हारी पावर कभी कोई छीन नहीं सकता। तभी हम देखते कि अपनी मॉम की बातों को ध्यान रखे वो फिर एक बार अपनी पावर को यूज करता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि उसकी थर्ड आई में से एक पावरफुल लाइट निकलता है जो कि वही डेमन को दूर फेंक देता है। और यहाँ पे फिर एक बार हम ये दोनों की फाइट को देखते हैं, जहाँ पे हम देखते हैं कि जियान भी अपना पूरा दम लगा देते है उसे हराने में। वो डेमन लॉर्ड के सामने अपने मल्टीपल टेक्निक को यूज करता है और बड़े चालाकी से उसमें अटैक करता है, जिसकी वजह से हम देखते हैं कि वो डेमन लॉर्ड अब वीक हो रहा था। तभी जियान अपने सभी पावर को एक जगह फोकस करता है और अपने सभी पावर को अपने स्वॉर्ड के अंदर डाल देता है और वही स्वॉर्ड वो डेमन लॉर्ड के अंदर घुसा देता है। इसके बाद हम देखते हैं कि आखिरी सीन में सब पहले जैसा ठीक हो जाता है, लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि जियान अब भी जियाबो को मिस कर रहा था। और इसी के साथ हम देखते हैं कि ये मास्टरपीस इधर ही एंड हो जाता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।